नमस्कार जोहार, मैं हूँ श्रुति कुमारी और स्वागत है आपका दूरदर्शन के इस खास कार्यक्रम swasthyacharcha में। इस कार्यक्रम में हम आपको स्वास्थ्य से जुड़ी सारी बातें बतलाते हैं। आज हम आपको लू एवं unani चिकित्सा के विषय में बतलाने जा रहे हैं। इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर तनवीर फातिमा। डॉक्टर तनवीर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया, जोहार तमाम देखने वालों को।
जी, अ, तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि अ, हमने बहुत बारी सुना है हीट वेव है, लू है तो बाहर नहीं जाना है, इससे बच कर रहना है। तो समझते हैं कि ये लू होता क्या है। डॉक्टर तनवीर बताइए हमें कि
देखिए, हीट वेव जो होती है वो एक गर्म हवा है।
जी। जी।
अचानक जाड़े से जब हम गर्मी की तरफ शिफ्ट होते हैं तो हम लोग इस चीज़ का ध्यान नहीं देते हैं कि अब हम गर्मी की तरफ आ गए हैं तो हमको अब अपने खान पान या अपनी डेली लाइफ में चेंजिंग चेंज लाना चाहिए, जिसकी वजह से जो है जब अचानक गर्मी बॉडी में जब हमारे पड़ती है गर्म हवा तो हम बीमार पड़ जाते हैं।
जी। हम्म। जी।
तो हीट वेव में हमारा टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, 105 डिग्री से ज़्यादा, डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा होता है। हमारा जो पल्स रहेगा और बीपी जो है वो लगभग नॉर्मल ही होता है, लेकिन हमको स्किन हमारी एकदम ड्राई हो जाती है, वो रेड हो जाती है।
जी। जी।
कभी-कभी पेशेंट आता है कि वोमिटिंग की शिकायत है, लूज़ मोशन है, पेट किसी किसी का पेट गर्म हो जाता है तो लूज़ मोशन होने लगता है।
जी।
उसके अलावा फीवर है, हेडेक है, ये सारी प्रॉब्लम आती है लू लगने पर।
जी। जी। तो अ, जो हीट वेव है, अ, अब ऐसी समस्या है कि हमें बाहर तो जाना पड़ेगा क्योंकि काम है या बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको हम अवॉइड नहीं कर सकते हैं, तो इससे बचाव कैसे किया जा सकता है?
हम्म। देखिए, सबसे पहले तो अपने बॉडी को डिहाइड्रेट हाइड्रेट करके रखिए, डिहाइड्रेशन नहीं होने दीजिए।
जी।
बॉडी से पानी का जो लॉस है, क्योंकि जब ठंडक रहती है तो हम पानी का कम सेवन करते हैं और वही आदत कहीं ना कहीं हमारे आगे को आती जाती है और गर्मी में भी हम पानी को उतना नहीं देते हैं कि हमको पानी पीना चाहिए।
हम्म। जी। जी।
पानी इन द सेंस कि सिर्फ पानी नहीं है, कोई भी ऐसी चीज़, तरल पदार्थ जो कि पानी की कमी को पूरा कर दे, उन सब चीज़ों को हमें यूज़ करना चाहिए।
जी।
स्पेशली जो छोटे बच्चे होते हैं, जब स्कूल खुलता है मार्च अप्रैल में, तो वो बच्चे स्कूल जाते हैं तो अक्सर वो बच्चे जो हैं वो लू की चपेट में आते हैं।
हम्म। जी। आ जाते हैं, जी।
तो हमें सबसे पहले इस चीज़ का ध्यान देना चाहिए कि बॉडी को हाइड्रेट रखना चाहिए।
जी। अ, तो आपने बताया कि पहले बचाव के लिए हम क्या चीज़ें कर सकते हैं।
हम्म।
तरल पदार्थ बहुत ज़रूरी चीज़ है।
हम्म।
पानी का सेवन हमें बढ़ाना पड़ेगा। ठंडी में जितनी हम पानी ले रहे थे उससे ज़्यादा पानी गर्मी में हमें पीनी चाहिए।
हम्म।
हाइड्रेटेड होना चाहिए बॉडी। अ, पर अगर किसी को लू लग गया तो अ, उसमें किस तरीके की परेशानियां हैं जिसका सामना उनको करना पड़ सकता है?
देखिए, लू लगने के बाद बहुत से लोगों को वोमिटिंग जैसा लगता है, बहुत से लोगों को पेट लूज़ मोशन होने लगता है, बॉडी एक है, ये सारी प्रॉब्लम होती है और गर्मी का एहसास ज़्यादा होता है। तो लू लगने से पहले लू से बचाव का हमें उपाय करना चाहिए कि हम अपनी बॉडी को जो है कवर करके रखें, पूरी बॉडी को, कॉटन क्लॉथ पहने।
जी। जी, जी।
बाहर अगर हमको निकलना है, मेरी मजबूरी है निकलना, तो हमें छतरी का यूज़ करना चाहिए, गॉगल्स का यूज़ करना चाहिए, अपने गमछा है या जो चीज़ भी हमारे पास कॉटन का दुपट्टा है या जो चीज़ भी अवेलेबल है, उससे अपने चेहरे को ढक के निकलना चाहिए।
जी। जी।
और छोटे बच्चे हैं तो उनको भी हमें ढक के ही बाहर निकालना चाहिए, उनको बार-बार इन चीज़ों को बताना चाहिए कि हमको कैसे रहना है, अब गर्मी आ गई है तो हमें अपने बॉडी को ढक के बाहर निकलना है।
जी। जी। अ, बच्चों की बात हम कर रहे हैं तो अ, अभी के समय में बच्चे स्कूल जाते हैं, आपने भी जैसा बतलाया।
हम्म। हम्म।
तो वैसे बच्चे अ, क्योंकि बच्चे छोटे हैं, उनको समझ में नहीं आता है कि उन्हें क्या करना चाहिए, तो उनके बचाव के लिए माता-पिता किस तरीके से उनका ध्यान रख सकते हैं?
हम्म। देखिए, सबसे पहले तो बच्चों को जो हम पानी देते हैं बॉटल में, तो अक्सर बच्चे क्या करते हैं, जो एक जाड़े की आदत होती है ना कि दो घूंट पानी पिया और फिर पा-, सारा पानी बचा के ले आते हैं।
जी। जी। जी।
एक तो बच्चों को हम पानी की मिकदार जो है वो बढ़ा दें, अगर उसको 200 एम एल दे रहे हैं तो 400 कर दें।
जी।
या सबसे बेस्ट तरीक़ा ये है कि दो बॉटल छोटी दे दें, एक में उसको, अ, लिक्विड कुछ भी, चाहे ग्लूकोज पानी है या कोई भी शरबत है, जो चीज़ वो पीना चाह रहे हैं लिक्विड फॉर्म में, नींबू पानी है या नारियल पानी, कोई भी एक बॉटल में उसको वो दे दें और एक बॉटल में उसको प्लेन वाटर दे दें, ताकि बच्चों को भी टेस्ट थोड़ा लगेगा तो वो पियेंगे।
हम्म। हम्म। नींबू पानी जैसी चीज़ें भी। हम्म। जी। जी, जी।
दूसरी चीज़ है कि उनको अच्छे से ढक के भेजा जाए और यही उपाय है। और उनके जो लंच है, मेन लंच जो होता है उनका, जो हम टिफ़िन देते हैं ना, तो उसमें हमें तली चीज़ों को या स्पाइसी चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए।
हम्म। अवॉइड करना चाहिए, जी।
एक फ्रूट ज़रूर देना चाहिए बच्चों के लंच में, और उसके साथ में जो भी बच्चे पसंद करते हैं वो चीज़ हम दें उनको।
जी, बिल्कुल। तो अ, आपने बच्चों के बारे में बतलाया कि काफ़ी अ, तरीके से बचाव किया जा सकता है।
हम्म। हम्म।
फ्रूट का सेवन बहुत ज़रूरी है, किसी भी तरीके का फल खाने से हाइड्रेशन भी मेंटेन होती है बॉडी में।
हम्म। हम्म।
तो ज- आपने हाइड्रेशन के बारे में बोला कि हाइड्रेशन मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है, तो जब हम बड़ों की भी बात करते हैं बच्चों के साथ-साथ, तो किस तरीके के अ, खान-पान का सेवन हम कर सकते हैं जो हमें अ, इससे बचा सकता है लू से?
देखिए, जब गर्मी आती है ना तो सबसे पहले तो हमें डाइट प्लान पूरा चेंज कर देना चाहिए।
जी।
दही का सेवन है, फ्रूट्स हैं, सब्जियां हैं, जो ठंडी सब्जियां जैसे कद्दू है, तुरई है, ये सारी स-, चीज़ों को, अ, हमें अप-, अपने डाइट में डाल लेना चाहिए, जो हमारी थाली होती है उसमें।
जी।
और मीट या जो स्पाइसी चीज़ें उनसे हमें दूर होना चाहिए।
दूर होना चाहिए। जी।
तो और उसके बाद पानी का जो है वो इंटेक हमें ज़्यादा करना चाहिए। स्पेशली आइसक्रीम जो होती है ना, आइसक्रीम से हमें थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए, दूरी बना कर रखनी।
जी।
लोकल आइसक्रीम जो होती है ना, वो, अ, पता नहीं कितने दिन की होती है, बच्चे उसको बहुत ज़्यादा खाते हैं, बड़े भी स्पेशली बहुत पसंद करते हैं।
जी। बहुत खाते हैं।
गर्मी आती नहीं है कि एक हमारे वहाँ ट्रेंड चल गया है कि बस आइसक्रीम खाना है।
जी, जी।
आइसक्रीम को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि आइसक्रीम कितने दिन की है और कैसे वो बनी हुई है, तो उसमें हमें खाने के बाद से अक्सर लूज लूज मोशन या वॉमिटिंग की जो डाइजेशन की जो प्रॉब्लम आती है ना, वो अक्सर आती है।
जी। जी। ये भी कहते हैं कि आइसक्रीम की तासीर जो होती है वो गर्म होती है, तो इसलिए भी गर्मी में अ, जी।
हाँ, इसको अवॉइड करना।
अ, तो अब अब हम इस पे आते हैं कि जब लू लग जाता है तो तुरंत उसके बाद क्या करना चाहिए?
हम्म।
अगर किसी को लू लगा वो कैसे पता चलेगा सबसे पहले तो ये, उसके बाद क्या करना चाहिए?
देखिए, लू लगने के बाद यही है कि बॉडी में दर्द है, प्यास लगती है, बार बार मुंह सूखता है, बॉडी में किसी किसी को बहुत लहर होती है, वोमिटिंग है, इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है किसी को, तो सबसे पहले तो हम उसका टेम्परेचर देखते हैं। अगर उसका टेम्परेचर ठीक है तो कोई बात नहीं है, अगर उसका टेम्परेचर बढ़ रहा है तो सबसे पहले तो उसको उसके पूरे कपड़े को खोल दें।
जी।
खोलने के बाद पानी से उसके पूरे बॉडी को पोंछें और पंखा चला दें ताकि जल्दी से वो पानी सूख जाए।
जी।
इससे क्या होता है ना कि बहुत जल्दी आपका बॉडी का जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल आ जाता है।
जी।
क्योंकि जब हीट की वजह से हीट की वजह से जब फीवर होता है, उसमें जो फीवर होता है उसमें कोई पैरासीटामोल आपका काम नहीं करेगा, कोई एंटीपायरेटिक ड्रग्स काम नहीं करती, क्योंकि ये बिल्कुल अलग पैथोफिजियोलॉजी होती है।
जी। हम्म। तरीके का। हम्म।
तो इसमें दवा ना दे करके हम पेशेंट को की बॉडी को जो है वो ठंडा करने की कोशिश करते हैं।
जी। जी।
या फिर आम है, कच्चा आम है, चूँकि कच्चा आम जो होता है वो ठंडा, उसका उसकी जो तासीर होती है वो ठंडी होती है, और जो पका आम होता है उसकी तासीर जो होती है वो गर्म होती है।
ठंडी होती है। जी। गर्म होती है। हम्म।
तो अभी के वक्त में हमें पका आम खाने से अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि बॉडी में एक तो बाहर का एटमॉस्फेयर गर्म है, बॉडी हमारी गर्म हो जाएगी तो ज़्यादा चांसेस हैं।
जी। और अंदर से बॉडी। जी।
अगर सूखी लकड़ी है तो उसमें आग लगाना आसान होता है, लेकिन गीली लकड़ी में आग लगाना मुश्किल होता है।
हम्म, लू लगने का आसान होता है। जी। मुश्किल है।
तो सेम यही मेरी बॉडी है।
जी।
तो कच्चे आम का सेवन करें, आम को बॉयल करके उसका आम का शरबत है या उसको बॉडी में लगा दें।
जी।
अगर किसी को बहुत ज़्यादा देखना टेम्परेचर है, बहुत ज़्यादा लू का है, तो उसकी पूरी बॉडी में कच्चे आम को बॉयल करके और उसका पल्प पूरे बॉडी में लगा दें।
हम्म। हम्म। लगा दें। जी।
कुछ देर के बाद उसको नहला दें तो बिल्कुल उसको आराम मिल जाता है फ़ौरन।
जी। अ, तो हम अ, लक्षण की बात कर रहे थे, थोड़ा और इसमें अ, इसके बारे में और समझते हैं विस्तार से कि किस प्रकार के लक्षण दिखते हैं, क्या-क्या बीमारियां हो सकती है और वो क्या किस तरीके से।
देखिए, जब लू लग जाती है किसी को तो उसमें जो है अगर ज़्यादा टेम्परेचर हो गया है उसकी वजह से सेलुलर इंजरी होती है, हमारे सेल की इंजरी होती है, उसमें आपका रीनल प्रॉब्लम आ जाता है, आपको बाकी स्किन की प्रॉब्लम आती है, ये सारी डाइजेस्टिव प्रॉब्लम आती है, तो ये सारी प्रॉब्लम आ जाती है।
हम्म। हम्म।
कभी-कभी पेशेंट हमारा अनकॉन्शियस हो जाता है, बेहोश भी हो जाता है।
जी।
उसमें लू लगने के बाद शुगर भी डाउन हो जाता है, हाइपोग्लाइसेमिक में पेशेंट चला जाता है। इसलिए जब पेशेंट को लू लगती है तो हमें सबसे पहले उसका शुगर चेक कराना चाहिए कि उसका ब्लड में शुगर लेवल कितना है।
हम्म। शुगर लेवल कितना है।
अगर उसका शुगर लेवल डाउन है तो उसको फ़ौरन पहले हमको उसको मेंटेन करना है, क्योंकि शुगर डाउन होने के बाद आपकी ब्रेन की इंजरी बहुत ज़्यादा होती है जो कि रिकवर नहीं हो पाएगी।
जी। हम्म। हम्म। जी। तो मतलब ये खतरनाक चीज़ों में भी तब्दील हो सकता है।
ये हाँ। हम्म।
बिल्कुल। तो जब हम unani चिकित्सा की बात करते हैं तो unani चिकित्सा में क्या इलाज हैं जब लू लग जाता है उसमें?
देखिए, लू लगने के लिए या लू से पहले बचने के लिए unani में है कि आप खान पान में बदलाव कीजिए, अपनी बॉडी को कवर करके रखिए, घर से बाहर निकल रहे हैं तो पूरा पानी पी कर निकलिए और पानी लेकर के निकलिए।
जी। जी। हम्म।
और unani में एक बहुत अच्छी एक दवा आती है जिसको लोग दवा नहीं समझते, शरबत समझते, रूह अफ़ज़ा जिसका नाम है हमदर्द का।
रूह अफ़ज़ा, जी।
ये एक्चुअली लू से बचने की ये दवा है।
जी।
अगर आप सुबह में घर से बाहर निकल रहे हो और एक गिलास रूह अफ़ज़ा पी लेते हो तो फिर आपको लू लगने के चांसेस कम हो जाते हैं।
कम हो जाते हैं, जी।
और अगर लू लग जाती है तो फिर यही है कि आप बार बार पेशेंट को कुछ चीज़, जैसे कुछ फल फल हैं, जैसे बेल का शरबत है, ककड़ी है, खीरा है, इमली का पल्प है, आलू बुखारा है, नींबू है, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो आपके बॉडी को डिहाइड्रेट होने से बचाती हैं और आपकी जो प्यास की शिद्दत है उसको भी कम करती हैं।
हम्म। जी। बचाते हैं। हम्म।
तो इन सब चीज़ों का सेवन करना चाहिए।
जी, गर्मी में ये कह सकते हैं कि जो पानी वाले फल हैं जिसमें काफ़ी पानी मिलता है उसका सेवन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
हम्म। हम्म।
अ, इसी पे हम ये सुनते हैं अपने बड़ों से कि अ, बहुत फिज़िकल एक्टिविटी नहीं करनी चाहिए गर्मी के समय में।
हम्म।
तो हम ये समझना चाहते हैं कि क्यों ऐसा है कि फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ नहीं करनी चाहिए और किस तरीके की फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ को अवॉइड करना चाहिए?
देखिए, फिज़िकल एक्टिविटीज़ आप जब करेंगे तो आपकी बॉडी हीट होगी।
जी।
वही बात है कि जब बॉडी हीट होगी और बाहर से जब हीट मिलेगी तो वो ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं।
चांसेस बढ़ जाते हैं।
इसीलिए बॉडी को ठंडा रखने की कोशिश करना चाहिए, चाहे एक्सटर्नली हो या इंटरनली हो, दोनों तरह से बॉडी को आप ठंडा रखिए।
जी। जी।
अपने खान पान में बदलाव लाकर, अपने डेली जो रूटीन लाइफ है उसको बदलाव करके आप उसको ठंडा रखने की कोशिश कीजिए। अगर बॉडी आपका ठंडा रहेगा तो फिर आपको heatwaves के जो असर हैं उसको आप झेल पाइएगा, आपकी बॉडी झेल लेगी।
जी। हम unani चिकित्सा को और विस्तार से समझते हैं थोड़ा। जब जब कोई पेशेंट आपके पास आता है जिसको लू लग गया है तो आप कैसे समझती हैं कि हाँ इसे लू लग गया है, और फिर एक एक स्टेप वाइज क्या प्रोसेस होता है उसके इलाज का?
हम्म। देखिए, जब पेशेंट आता है ओपीडी में कि हमको लू लगा हुआ है, तो उसकी बॉडी को जब छूते हैं तो बॉडी हीट रहती है और ड्राई रहती है, कभी-कभी रेडिश भी हो जाती है बॉडी, और बॉडी में पेन होगा उसको, कभी-कभी फीवर बहुत ज़्यादा रहता है।
हम्म। जी।
तो इन सब चीज़ों को देखते हुए सबसे पहले तो उसको हम देखते हैं कि उसकी बॉडी डिहाइड्रेटेड तो नहीं है, बॉडी में पानी की कमी तो नहीं है।
जी।
अगर पानी की कमी है और साथ में वोमिटिंग है तो फिर उसको आईवी स्टार्ट करते हैं ताकि उसका जो है इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस हो सके।
हो सके।
अगर उसको वोमिटिंग नहीं है तो फिर रूह अफ़ज़ा का शरबत है, उसको रूह अफ़ज़ा को सिर्फ शक्कर के साथ नहीं, सिर्फ रूह अफ़ज़े को पानी में घोल दीजिए, बर्फ़ डाल के ठंडा कीजिए, थोड़ा थोड़ा उसको पिलाइए ताकि थोड़ा थोड़ा पीने से जो है वो उसकी बॉडी धीरे धीरे ठंडी होगी।
जी। जी। बॉडी धीरे-धीरे ठंडी हो जाए। जी।
पूरे बॉडी को खोल के पूरे बॉडी को ठंडा पानी से पोंछ दिया जाए ताकि बॉडी जो है वो ठंडी हो जाए।
जी।
ये सारे प्रोसेस करने पड़ते हैं।
पड़ते हैं। जी।
अ, unani चिकित्सा के अनुसार अ, लू से सुरक्षित रहने के लिए, जैसे आपने और भी बहुत सारे उपाय बताए कि तरल पदार्थ होता है, पर एक जब हम लाइफस्टाइल की तरफ देखते हैं कि किस तरीके का लाइफस्टाइल हमारा होना चाहिए, तो वो वो कैसा होना चाहिए unani चिकित्सा के अनुसार?
हम्म। देखिए, unani चिकित्सा के अकॉर्डिंग फोर टेम्परामेंट होता है, ठीक है।
जी। हम्म।
तो जिन लोगों का टेम्परामेंट गर्म होता है उन लोगों को इस चीज़ का ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए कि हमें जो है जब जाड़े से हम गर्मी की तरफ आ रहे हैं, क्योंकि उनको जाड़े में उतनी प्रॉब्लम नहीं होती, उनको गर्मी में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है क्योंकि उनका टेम्परामेंट ऑलरेडी गर्म होता है।
हम्म। हम्म।
तो उनको चाहिए कि वो अपने टेम्परामेंट को मेंटेन करें और ठंडी चीज़ों का सेवन करना शुरू कर दें, अपना पूरा क्लॉथ पहने, पूरा घर से निकलने को अवॉइड करें वो लोग।
हम्म, जी।
ऐसे लोग घर से निकलने, जब एकदम इमरजेंसी हो जाए तो सारे प्रिकॉशन के साथ बाहर निकले।
तभी हम्म। जी।
और खाने पीने में स्पेशली है कि आप खाने पीने में ही अपने आप को मेंटेन कर सकते हैं, इसलिए कि जब आप ज़्यादा स्पाइसी खाओगे, ज़्यादा गर्म चीज़ खाओगे तो ज़ाहिर सी बात है कि आपको प्रॉब्लम होगी।
जी।
तो ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल जो है, ठंडी सब्जियां हैं या फल हैं, जो भी चीज़ हैं, उनको खाना शुरू कीजिए और उससे अपने बॉडी को जो है मेंटेन कीजिए, ठंडा रखिए।
हम्म, जी। जी, आपने चार टेम्परामेंट की बात करी, उसको थोड़ा विस्तार से बताएंगे कि वो क्या-क्या होती है?
हम्म। देखिए जैसे चार टेम्परामेंट अकॉर्डिंग टू unani, जैसे आग, हवा, पानी, मिट्टी, चार चीज़ें हैं, तो उन्हीं के अकॉर्डिंग हमारे इंसान का शरीर भी होता है।
जी। जी।
तो उसको हम करते हैं कि एक होता है गरम और खुश्क, मतलब उसमें गर्मी भी होगी और ड्राइनेस भी होगा।
जी।
एक होता है गरम और तर, गर्मी भी होगी उसमें, जैसे पानी, पानी सर्द और तर है, पानी ठंडा भी है और उसमें नहीं, ठंडक भी है, ठंडक भी है और एक बहाव है, एक पानी है उसके अंदर।
हम्म। और गर्मी भी है, ठंडक भी है, ओके। जी। हम्म।
और एक होता है ठंडकपन भी होता है लेकिन उसमें सख्ती होती है, ठीक है।
जी, अच्छा, हम्म।
जैसे हमारी मिट्टी है, ठंडी भी है और हार्ड है।
सख्ती है उसमें, हार्ड है, हम्म।
तो उसी तरह से इंसान का चार टेम्परामेंट भी होता है, क्योंकि कहा जाता है कि इंसान को इन चार चीज़ों से ही बनाया गया है।
जी, हम्म।
आयुर्वेद में पंचकर्म का पांच इसका सिद्धांत है ना, आग, हवा, पानी, मिट्टी और आकाश वो मानते हैं।
हम्म। बिल्कुल, हाँ, आग, जी।
आकाश को वो ऐड करते हैं, हम आकाश को नहीं मानते, हम आग, हवा, पानी, मिट्टी, इन चार चीज़ों को मानते हैं।
मिट्टी, चार चीज़ों से, जी।
इन चार चीज़ों से ही हमारे शरीर को बनाया गया है और इन चार चीज़ों से ही पूरी दुनिया बनी है।
जी।
और इन्हीं चार चीज़ों का जो इफ़ेक्ट होता है वो इंसान के शरीर में होता है। इवन कि हमने जो अपनी लाइफ है, एक जो बच्चा पैदा होता है और डेथ तक की जो बीच के जो जो लाइफ होती है उसको भी हम चार हिस्से में डिवाइड करते हैं और ये चार मिजाज होते हैं को में ही इसको डिवाइड करते हैं और इसी हिसाब से बच्चे का मैनेजमेंट अलग होता है, बड़े का बड़े का अलग होता है।
डिवाइड करते हैं, जी। जी।
बूढ़े लोगों को उतना ही चीज़ स्ट्रोक नहीं होता जितना जवान को होता है, क्योंकि जवान लोगों का जो टेम्परामेंट होता है वो गर्म होता है और जब बुढ़ापे में हम जाते हैं तो वो ठंडक की तरफ चले जाते हैं।
जी। गर्म होता है, जी। जी, तो आपने टेम्परामेंट के बारे में बतलाया, फिर ये भी बतलाया था कि जिनको पता है उनका टेम्परामेंट काफ़ी गर्म है, वो बाहर ना जाएं, बाहर जाने से अवॉइड करें।
हम्म। हम्म।
हम ये कैसे समझ सकते हैं कि हमारा टेम्परामेंट गर्म है या ठंडा है, ये कैसे पता चलेगा?
देखिए, जो अक्सर बात भी होती है तो हम लोग बोलेंगे अरे यार इसका बहुत गर्म मिजाज है ये तो।
जी।
जो जिनका गर्म टेम्परामेंट होता है उनको गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है, वो कोई भी डिसीज़न बहुत फास्ट लेते हैं, कोई भी काम बहुत फास्ट करते हैं, ये उनकी पहचान होती है।
जी। जी।
और जिनका जो है कोल्ड टेम्परामेंट होता है वो हर चीज़ को सोचते हैं, समझते हैं, फिर डिसीज़न लेते हैं, कोई काम करते हैं तो बहुत इत्मीनान से करते हैं, तो उनका कोल्ड टेम्परामेंट उनको हम लोग उसमें करते हैं कि ये इनका कोल्ड टेम्परामेंट है।
जी। करते हैं, जी।
क्योंकि बूढ़े लोगों को देखिए जब आप बुढ़ापे में जाते हो तो आपके अंदर काम करने की क्षमता कम हो जाती है, आप कोई भी चीज़ बहुत सोच समझ के बोलते हो।
जी।
वही आदमी जब जवान होता है तो उसके अंदर दूसरे तरह की एक्टिविटी होती है, लेकिन जब वो बूढ़ा हो जाता है तो चूँकि गर्म से ठंडे की तरफ आता है तो वो अ, सोच समझ के, हाँ, तो यही चीज़ है, इस तरह से पहचानते हैं।
थोड़ा थोड़ा काम हो जाता है, ठंडा हो जाता है। जी। जी। अ, जब हम लू की बात करते हैं तो लू के साथ कई बार क्या होता है और भी बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं जो लोगों को ऑलरेडी होती हैं शरीर में।
हम्म। हम्म।
तो किस तरीके की ऐसी बीमारियाँ हैं जो ट्रिगर हो सकती हैं लू लगने से और वो और ज़्यादा खतरनाक हो सकती हैं?
देखिए जिसको स्किन का प्रॉब्लम है उनको तो वो प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाएगी।
हम्म। जी।
फंगल इन्फेक्शन है या घमौरियाँ बहुत ज़्यादा, अक्सर लोगों को घमौरियाँ भी बहुत ज़्यादा निकलती हैं, ठीक है।
हम्म। अच्छी आती हैं। हम्म, बहुत होती हैं, बिल्कुल।
उसके अलावा जो किडनी की प्रॉब्लम है जिनको, उनको भी हीट लू लगने से उनकी किडनी डैमेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं।
हम्म।
जो हार्ट पेशेंट है उनको भी लू का असर जो है वो ज़्यादा होता है, तो इन लोगों को अवॉइड करना चाहिए धूप में निकलने के लिए या ऐसे मौसम में बाहर निकलने में।
हम्म। हम्म।
शाम को निकलें या सुबह में निकलें, जो काम है उसको अपने सुबह या शाम में रखें, दोपहर को अवॉइड करें।
जी। जी, आपने किडनी पेशेंट्स की बात की कि लू लगने से किडनी वाले पेशेंट्स को काफ़ी असर पड़ता है, तो इसके बारे में थोड़ा विस्तार से बताइए कि किस प्रकार ये असर होता है। और
देखिए, जब किडनी तो ऑलरेडी किडनी का जो टेम्परामेंट होता है वो गर्म और खुश्क होता है, ऑलरेडी उसका टेम्परामेंट वो है, और उसमें एक बीमारी है कि वो वीक हो रही है।
हम्म, जी। हम्म।
जब हम हमको लू लगती है तो हमारे बॉडी में जो है वो पानी की कमी होती है, वो पानी की कमी किडनी में भी होगी, तो वो ऑलरेडी उसको फिर से डैमेज करेगी।
जी। होगी, बिल्कुल। जी। अ, हमने अ, आजकल के समय में क्या हो गया है कि शुगर के पेशेंट्स को काफ़ी परेशानी होने लगी है, क्योंकि हम कहते हैं फ्रूट्स में भी बहुत शुगर है, उसको खाने से भी लेवल बढ़ रहा है, या चीनी का सेवन नहीं कर सकते हैं तो जूस पीने में भी काफ़ी दिक्कत आ रही है।
हम्म।
तो ऐसे लोग कैसे बचाव कर सकते हैं, कैसे अपने आप को हाइड्रेटेड रख सकते हैं?
ऐसे शुगर के जो पेशेंट हैं इन लोगों को पानी का सेवन करना चाहिए, या ऐसे सब्जियां हैं आपके पास, आप उस सब्जियों का इस्तेमाल कीजिए।
जी। हम्म।
आप लौकी का को क्या जूस को पी, पी लीजिए, या बहुत सी सब्जियों के जूस आते हैं जो मिक्स करके बना दिए जाते हैं शुगर पेशेंट के लिए, आप उसको पीजिए, उसका इस्तेमाल कीजिए।
जी। हम्म। जी, तो मतलब जूसेस जो वेजिटेबल के जूसेस हैं वो भी काफ़ी कामगार हो सकते हैं।
हाँ, उसको हाँ, सूप सूप का सूप आप यूज़ कर सकते हैं।
जी।
सिर्फ जूस नहीं, आप सूप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खाने में लिक्विड का ज़्यादा यूज़ करें, दाल का सेवन ज़्यादा कर लें या यहाँ तो झारखंड में एक बोतल भात का रिवाज है खाने का, लोग बोतल भात भी खाते हैं।
जी। हम्म। जी।
अक्सर गर्मियों में देखा है लोगों को बोतल भात खाते हुए, पानी में जो है एक्स्ट्रा मिला के डाल खाते हैं।
चावल को मिला के, जी।
तो शुगर पेशेंट है तो वो क्या करेगा, चावल को दो बार पसा दे ताकि सारा स्टार्च उसमें निकल जाए, फिर उसको वैसे करके पानी डाल के और उसमें जो चीज़ें डाल के वो खाते हैं उसको खा सकते हैं।
निकल जाए। जी। अ, तो लू से होने वाली परेशानियों के ऊपर हम वापस आते हैं। जैसे आपने स्किन की परेशानियों के बारे में बोला तो घमौरी होने के चांस होते हैं।
हम्म।
अब किसी किसी को ऑलरेडी स्किन में बहुत इश्यूज होते हैं, जैसे काफ़ी खुजली होती है, रैशेज़ हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, तो ऐसे लोगों के ऊपर कैसे असर होता है, मतलब लू का असर स्किन पर कैसे होता है और स्किन के इश्यूज से कैसे बच सकते हैं?
हम्म। देखिए, स्किन जो है ना, ये मेरे ये पूरे बॉडी का एक अस्तर है, ठीक है, और इसको एक unani में लार्ज ऑर्गन मानते हैं, सबसे बड़ा ऑर्गन है।
जी। जी।
और इसका जो टेम्परामेंट होता है ये मोतदिल एतदाल पे होता है, एकदम नॉर्मल होता है स्किन का टेम्परेचर जो होता है। जब ये बढ़ता है तो कोई प्रॉब्लम होगा, घटेगा तो कोई प्रॉब्लम होगा। जिसकी ऑलरेडी स्किन में प्रॉब्लम है, जब हीट पड़ती है तो वो और ज़्यादा प्रॉब्लम करेगा।
जी। हम्म।
इसीलिए बहुत से लोग आजकल एक फैशन चल गया है लोगों को कि हल्का सा छाई हुआ या चेहरे पे कुछ भी प्रॉब्लम हुआ, मेडिकल स्टोर में गए, क्रीम लिया, लगा लिया। ऐसे लोगों को गर्मी में जब वो निकलते हैं ना तो उनकी स्किन जल जाती है, क्योंकि वो जो क्रीम्स होती हैं ना वो बहुत स्किन को पतला कर देती हैं, तो वो स्किन जल जाती है।
हम्म। हम्म। अच्छा, जी।
तो फिर ऐसे पेशेंट बहुत कंप्लेन लेके मेरे पास आते हैं कि मैडम देखिए मेरी स्किन जली हुई लग रही है। तो सबसे बेस्ट हम बोलेंगे कि एलोवेरा है।
हम्म।
आप उसको लगाना भी आसान है गमले में, आप अपने घर के किसी जगह पे जहाँ थोड़ी धूप आती है आप वहाँ एक एलोवेरा का पेड़ लगा लो।
हम्म। हम्म।
आप जब बाहर जा रहे हो तोड़ के उसके जो रस है उसको पल्प को लगा लो, आपको आराम से वो सन टैन से भी बचाएगा और सन बर्न से भी बचाएगा, लू से भी बचाएगा, सारी चीज़ों से वो प्रोटेक्ट करता है, स्किन को आपकी ठंडा रखेगा।
हम्म। पल्प है, हम्म। जी। जी, मतलब कह सकते हैं एलोवेरा एक रामबाण की तरह है।
बहुत अच्छी, हाँ, बहुत अच्छी चीज़ है।
हाँ। जी।
कुदरत ने हम लोगों को बहुत अच्छी चीज़ दी है, लेकिन हम लोग जो है उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं या इतना झंझट नहीं पालना चाहते हैं कि कौन जाए तोड़े और लगाए।
दी है, जी। जी। चाहते हैं। जी, एलोवेरा में एक होता है जो पेड़ से एलोवेरा होता है और फिर होता है जो डब्बों में या फिर ट्यूब्स में एलोवेरा बिकता है, तो इन दोनों में क्या अंतर है?
हम्म।
क्या
देखिए, उसमें थोड़ा बहुत प्रिजर्वेटिव के तौर पे कुछ केमिकल डाल सकते हैं तो, लेकिन वो भी फिर भी ठीक होता है बाकी अदर केमिकल के उसमें।
डालते हैं? हम्म।
लेकिन अगर आपके पास अवेलेबल है ताज़ा एलोवेरा तो वो बहुत अच्छी चीज़ है, उसको लगाइए, वो ज़्यादा अच्छा काम करता है।
प्रोडक्ट्स हम्म। हम्म। जी जी।
और उसको हम जैसे मैंने बोला कि लगाना कोई बहुत टफ चीज़ नहीं है, आप एक गमले में लगा लीजिए तो आपके लिए बहुत हो जाएगा।
बहुत सारा हो जाएगा। जी बिल्कुल। तो स्किन के प्रॉब्लम से तो हमने समझा कि किस तरीके से बचा जा सकता है।
हम्म।
एलोवेरा एक ऐसा उपाय है जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत अच्छा कामगार नज़र आता है वो।
हम्म।
पर जब हम डाइजेशन के इश्यू पे बात करते हैं, क्योंकि लू लगने से बहुत लोगों का पेट खराब हो जाता है, खाना नहीं पचता है उनको, वॉमिटिंग होती है जैसा आपने बताया, तो उस पे उस पे कैसे काम किया जा सकता है और उसको कैसे बचाया जा सकता है?
देखिए, लू लगने के बाद नहीं होता है डाइजेशन ख़राब।
जी।
होता क्या है कि पहले से ही आपको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है स्टमक में, या स्टमक का टेम्परामेंट पहले से थोड़ा बहुत बढ़ा हुआ होता है, या लीवर का में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है।
हम्म हम्म।
लेकिन जब लू लगती है तो वो प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ के आ जाती है।
बढ़ के आ जाती है जी।
ठीक है, तो बहुत से लोग बोलते हैं कि नहीं जाड़े में तो ठीक ठाक खा ले रहे थे, खाना हज़म भी हो जाता था, थोड़ा बहुत ढेकार आती थी या थोड़ा सा लगता था, लेकिन अभी गर्मी में ज़्यादा प्रॉब्लम, क्योंकि वो जाड़े में उनको प्रॉब्लम थी, लेकिन ठंडक की वजह से चूँकि बॉडी ठंडी थी, एटमॉस्फेयर ठंडा था, इसलिए वो उतना प्रॉब्लम नहीं कर रहा था।
हम्म हम्म। तो वो प्रॉब्लम दब जा रही थी जी।
लेकिन जब बॉडी भी गर्म हो गई तो वो प्रॉब्लम बढ़ गई।
बढ़ने लगा।
तो इसलिए जो है गर्मी के दिनों में बाहर का खुला हुआ खाना नहीं खाएं, आइसक्रीम का सेवन नहीं करें।
हम्म हम्म।
स्पेशली जो हम लोग जूस पीते हैं या गन्ने का जूस है या कोई भी जूस है, ये जो बर्फ़ की सिल्ली होती है ना, ये बहुत आरओ के पानी में या बहुत साफ़ सुथरे पानी में ये सिल्ली नहीं बनाई जाती, ये तो ऐसे ही पानी से बना दी जाती है। तो इसको अवॉइड करें। अगर आप पी रहे हैं ना गन्ने का रस, तो आप बोलिए कि नहीं हम मेरे अंदर बर्फ़ नहीं डालो, ऐसे ही गन्ने का रस दे दो, वैसे ही पी लीजिए, क्योंकि वो उसमें जो है इन्फेक्शन आपके बॉडी में, डाइजेस्टिव सिस्टम में इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा होता है।
जी। हम्म हम्म। बढ़ने के चांसेस होते हैं। जी जी। और इन केस अगर डाइजेशन का इशू हो जाता है, किसी का पेट खराब हो गया, वॉमिटिंग हो गई, तो उसमें कैसे अ, हम अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं, किस तरीके का सेवन करना चाहिए उस समय पे?
तो उसमें फिर हमें जो है वोमिटिंग हो रही है तो फिर हमें दवाएं लेनी चाहिए पड़ती हैं। कुछ दवाएं हैं जैसे कि unani में खट्टी चीज़ें, खट्टी जो चीज़ें होती हैं वो वोमिटिंग को रोकती हैं, जैसे इमली का गूदा है या आलू बुखारा है, ये कुछ प्रोडक्ट भी ऐसे आते हैं जो खट्टे होते हैं, थोड़ा थोड़ा उनको ज़बान पे डालते रहिए तो आपकी वोमिटिंग बंद हो जाती है।
हम्म। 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 जी।
लेकिन अगर किसी को बहुत ज़्यादा वोमिटिंग हो रही है तो फिर एंटी एमेटिक ड्रग्स यूज़ किया जाता है, आईवी लाइन को मेंटेन किया जाता है ताकि पेशेंट का कोई डिहाइड्रेशन नहीं हो।
बंद हो जाते हैं। हम्म।
लूज़ मोशन हो रहा है तो उसके लिए भी दवाएं दी जाती हैं ताकि उसका जो है लूज़ मोशन कंट्रोल हो।
कंट्रोल में रहे। हम्म।
और उसको खाने में फिर बोला जाता है कि आप खाने को मेंटेन कीजिए, सादा खाना खाइए, हल्का खाना खाइए।
जी। हम्म।
खाने के बाद जो है, और बहुत ज़्यादा मतलब कि पूरा पेट भर के नहीं खाना चाहिए, चाहे गर्मी जाड़े में तो एक टाइम में अगर आप थोड़ा खाना ज़्यादा खा लेते हो तो डाइजेस्ट कर लेते हो, बट गर्मी में आपको खाना कम ही खाना चाहिए।
हम्म। चलता है जी। जी। कह सकते हैं एक तरह से कि अ, खाने में मसाला कम होना चाहिए, एक नमक और हल्दी वाला खाना अ, बेहतर रहता है इस समय के लिए।
हम्म। हम्म।
अ, तो जब हम एक डेली रूटीन की बात करते हैं, जैसे कुछ हो, लोग होते हैं जिनको बाहर जाना पड़ता है गर्मी में, कुछ लोग जो बाहर काम भी करते हैं, जैसे हम अपने देश में देखें तो बहुत सारे काम धूप में ही होते हैं कई बार, तो ऐसे लोगों को क्या ऐसा रूटीन है जो फॉलो करना चाहिए घर से निकलने से पहले, धूप से आने के बाद, क्या चीज़ें हैं जो उनको अपने बचाव के लिए करनी चाहिए?
हाँ। देखिए, ऐसे लोगों को बाहर निकलने से पहले एक तो पानी अपने पास रखना चाहिए और जो सामान खाने का सामान अपने साथ, चूँकि आपको सब दिन जॉब के लिए निकलना है तो खाने का जो लंच है आपका उसको मेंटेन रखना चाहिए, उसमें थोड़ा सा फ्रूट्स भी होना चाहिए, थोड़ा सा खाने का भरपेट खाना भी होना चाहिए आपके पास।
हमेशा रखना चाहिए जी। जी। जी।
लंच आपके पास पूरा हो, पानी पूरा हो, गमछा या अगर लेडीज़ है दुपट्टा है तो उसको अपने से कवर करके या छतरी है उसको यूज़ कर, करना चाहिए रेगुलर वे में।
जी, तो एक तरीके से अपना ख़्याल रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
हम्म ज़रूरी है।
अ, अगर हम एक आपको सम अप करने को कहें कि अगर लू किसी को लग गया है और unani चिकित्सा है तो उनको सबसे पहले क्या चीज़ें करनी चाहिए, किस तरीके से अ, वो प्रिकॉशनरी स्टेप्स आपने बहुत सारी चीज़ें बताई, बट एक एक पॉइंट में क्या ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत ज़रूरी हैं कोई?
देखिए, सबसे पहले तो लू से बचने के लिए हमें बॉडी को कवर करना है, पानी को मेंटेन करना है, खाने को चेंज करना है।
जी।
अगर लू लग जाती है तो बॉडी को जो है ठंडा रखने की कोशिश करना है, पेशेंट को वहाँ रखना है जहाँ पे ठंडी हवा हो, ठंडी जगह हो, और अगर उसको डिहाइड्रेशन हो रहा है तो उसको फिर पानी उसका मेंटेन करना है।
जी।
लू लगने के बाद जो है हम वीकनेस भी हो जाती है पेशेंट को, तो हमें अपने खाने को हल्का रखना है और फिर जैसे रूह अफ़ज़ा का शरबत है, बेल का शरबत है या गन्ने का रस है, इन सब चीज़ों को अपने लाइफ में ऐड कर लेना चाहिए।
इंक्लूड करना है। जी, जी। अ, जब हम जूसेस की बात करते हैं तो अ, बाहर से ज़्यादा अच्छा है कि हम घर में जूसेस बना के पिएँ और अ, आपने बहुत सारी चीज़ें बताई। अ, अगर मैं सम अप करने के लिए कहूँ तो हम कह सकते हैं कि बचाव ज़्यादा ज़रूरी है, बचाव करना बहुत ज़रूरी हो जाता है क्योंकि कई बार कुछ लोग ऑलरेडी बहुत सारे प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे होते हैं और लू लगने की वजह से वो प्रॉब्लम्स और ज़्यादा बढ़ सकती हैं, चाहे वो किडनी की प्रॉब्लम हो, चाहे हार्ट की प्रॉब्लम है हो। तो ज़रूरी है कि हम कॉटन का कपड़ा पहने, कॉटन का कपड़ा पहन कर बाहर निकलें, अपने आप को कम्प्लीटली हाइड्रेटेड रखें और इस गर्मी में अपना ख्याल रखें। डॉक्टर तनवीर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें बहुत कुछ बतलाया और बहुत चीज़ों से अवगत कराया। अ, तो अब हम आपसे लेंगे विदा, हम आपसे मिलेंगे अगली कड़ी में किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नए विषय पे चर्चा करने के लिए। तब तक के लिए जोहार, नमस्कार।